दोस्तों हम लोगों ने लंच कर लिया था और थोड़ी देर हम लोगों ने रेस्ट भी कर लिया है क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा थक गए थे। काफ़ी देर हम लोग को लाइन में लगना पड़ा और आगे भी हम लोगों को घूमने जाना है, तो हम लोगों ने झटपट लंच किया और हम लोगों ने आधे घंटे का रेस्ट लिया। और इन लोगों ने बताया कि यहाँ पे कोई राम घाट है, तो अब हम वहाँ जा रहे हैं। वैसे तो धूप बहुत तेज़ है लेकिन ठीक है, अब हम लोगों के पास यही समय है और इसी में हम लोग को घूमना फिरना है। उत्कर्ष और उत्कर्ष के पापा रेडी हो रहे हैं, तो बस हम लोग निकलते हैं और आप लोग हमारे साथ चलिए। और जो भी मैं कैप्चर कर पाऊँगी मैं करूँगी। मुझे यहाँ का कोई आइडिया नहीं है, इसलिए सब कुछ अनएक्सपेक्टेड है। जो भी मैं ले पा रही हूँ, शेयर कर पा रही हूँ, बस इतना ही काफ़ी है। बाकी थोड़ा मैं भी पहली बार आई हूँ ना, तो घूमने फिरने में और इन लोगों के साथ बातों में मैं भूल जाती हूँ कैमरा निकालना और उसे शूट करना। और जब आप अननोन जगह पे आते हैं ना, तो आपको ये भी लगा रहता है कि पता नहीं यहाँ कैमरा निकालना चाहिए कि नहीं निकालना चाहिए, कोई टोक ना दे कि भाई यहाँ वीडियो मत लो, ऐसा मत करो, वैसा मत करो, दस तरह की चीज़ें रहती हैं। लेकिन फिर भी हम लोग एंजॉय कर रहे हैं और आप लोग भी हमारे साथ एंजॉय कीजिए। हम लोग मैक्सिमम यहाँ पे दर्शन पूजन ही करेंगे और आप लोगों के लिए भी प्रे करेंगे, आप लोगों की सक्सेस के लिए, आप लोगों की अच्छी हेल्थ के लिए और आप लोगों की खुशियों के लिए। तो बस आप लोग हम लोगों को आशीर्वाद दीजिए कि हम लोग सफलतापूर्वक अच्छे से दर्शन कर लें, स्वस्थ रहें और सुरक्षित घर वापस अपने चले जाएं। दोस्तों हम लोग पहुंच गए हैं राम घाट। बहुत ही ब्यूटीफुल घाट है दोस्तों, रियली में बहुत सुंदर है। और ये शिप्रा नदी है और उसके बीच में पुल बना हुआ है जिस पे लोग पैदल ही यहाँ से वहाँ जा रहे हैं। और उत्कर्ष तो इतने ज़्यादा खुश हैं इसे देख के कि मैं क्या कहूँ। यहाँ पे बोट वगैरह भी है और काफ़ी सारे पर्यटक हैं और सभी लोग यहाँ पे दर्शन करने आए हैं। बहुत सारे मंदिर बंद हैं दोस्तों और यहाँ पे सुना है बहुत ही भव्य आरती होती है, तो हम लोग पता नहीं अब शाम को आ पाएंगे कि नहीं आ पाएंगे क्योंकि बहुत दूर दूर जाना है हमें दर्शन करने। और घाट के उस तरफ जो है मठ मठ बने हुए हैं, अखाड़े बने हुए हैं जो यहाँ के शायद फेमस हैं। और सभी घूमने का बड़ा मन कर रहा है लेकिन इतना टाइम हमारे पास नहीं है। रह रह के बादल हो रहे हैं, तेज़ धूप है, हर तरह का मौसम भी है और नदी के पास आके तो बहुत ही अच्छा प्यारा सा वातावरण हो गया है।
बहुत ही खूबसूरत सा घाट है, पूरा नदी के बीच में जो है ना ये पुल बना है और जिस पे हम लोग चल रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। और उत्कर्ष जो है ज़िद कर रहे हैं कि उनको वोटिंग करनी है, तो देखते हैं हम लोग वोटिंग कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। लेकिन इतना बरसात के दिनों में बड़ा तंग करता है, चिपकता है ये, बहुत चिपकता है अपने आप, इतना बड़ा बड़ा होकर टपकता है, उसमें से गोंद जैसे लिबर लिबर निकलता है, घिन आती है। ऊपर इमली देखो, इमली लगी है,
बड़ी बड़ी इमली लगी है।
ब्यूटीफुल। देखो तो सॉक्स भी पहन के आया है ना, कैसे पैर डालेगा। वाओ,
तैयार वो पहनने की तैयारी भी होना चाहिए।
इसमें जो फिशेस होती हैं वो अच्छा पेडिक्योर कर देती है ना। और नीचे मत बैठिएगा, इसके बाद पानी है।
आ जाओ।
ठीक है, बैठो पापा के साथ। पंद्रह बीस मिनट हम लोग यहाँ पैर डाल के इसी तरह पानी में बैठे रहे, बहुत अच्छा लग रहा था लहरें देखने में। पानी उत्कर्ष तो पानी में खेल रहा था बहुत ज़्यादा और हम लोग काफ़ी मज़े कर रहे थे, बहुत इंजॉय किया हम लोगों ने। और मैंने थोड़ी सी फ़नी फ़नी क्लिपिंग भी ली है विवेक जी की। अब हम वापस चलते हैं, थोड़ा सा उस तरफ का अखाड़ा वगैरह देख लें। काफ़ी शांत माहौल है यहाँ का। और उत्कर्ष को तो दौड़ने में बहुत मज़ा आ रहा है। पानी में पैर डालने के बाद तो सीधे बस वो लगातार छलांग ही लगा रहे हैं, इधर से उधर दौड़ रहे हैं। और अब हम लोग वापस जा रहे हैं क्योंकि हमें बहुत सारी जगह दर्शन और भी करना है और हमारे पास एक ही दिन का समय है। कल का रूटीन हमें कुछ पता नहीं है कि क्या हो पाएगा क्या नहीं हो पाएगा, कब हम लोग अवार्ड फंक्शन से फ्री हो पाएंगे। तो कुछ एक आध दो मेमोरेबल फ़ोटो वगैरह लेके हम लोग फिर निकल रहे हैं यहाँ से।
दोस्तों इसके बाद हम लोग पहुँचे महर्षि संदीपनी आश्रम, जहाँ पे जो है कृष्ण भगवान की शिक्षा दीक्षा हुई थी सुदामा जी के साथ और बलराम जी के साथ। तो हम लोग उस आश्रम घूमने गए हैं और ये भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर एकदम पर्यटकों के हिसाब से बनाया हुआ है। यहाँ पे लिखा तो था कि आप लोग जो है कैमरा ऑफ रखिए, लेकिन बाहर हम लोग जितना जो ले सकते थे वो हमने लिया। और मैं आप लोगों को बताऊंगी कि यहाँ उत्कर्ष ने भी अपनी पर्सनल ब्लॉगिंग की है और मैं आप लोगों को <laughs> ज़रूर से वो क्लिपिंग दिखाऊंगी, क्योंकि हम लोग उसकी ब्लॉगिंग देख के बहुत हंस रहे थे। और यहाँ बहुत सारे व्लॉगर्स आए हुए थे, अपना बहुत सारा सेटअप लेके आए हुए थे वो लोग, कई सारे टेक्स चल रहे थे और उन्हें देख के तो मुझे बड़ा अजीब लग रहा था कि मैं क्या व्लॉगिंग करती हूँ, ये लोग कितनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, चौगुनी मेहनत वो लोग कर रहे हैं, मैं तो उनको उसका एक परसेंट भी नहीं करती हूँ। तो यहाँ पे पूरे रूल्स लिखे हुए थे और हमें बस अंदर जाके वो सारी विधाएं भी देखनी थी। तो मैंने जल्दी जल्दी पहले कैमरे में उसे कैप्चर किया, फिर इत्मीनान से खड़े होकर खुद उसे देखा, क्योंकि अब दोबारा कब आना होगा पता नहीं। और ये मुझे कलाकृति इतनी सुंदर, इतनी भव्य लग रही थी कि मैं आपको क्या कहूँ। और इतनी भीड़ होने के बाद यहाँ एक अजीब सी शांति थी दोस्तों।
है उसके नाम, इतने सारे सब्जेक्ट पढ़े थे उन्हें।
हर विधाओं की एक चित्रकारी थी, किस तरह से उन्होंने शिक्षा ग्रहण की थी, कैसे वो रहते थे, उनके रहन सहन के साथ इतना भव्य लग रहा था ये वाला भवन कि मैं आपको क्या कहूँ। और बहुत ही सुंदर तरीके से इसको रखा गया था, मेंटेन किया हुआ था। तो हम लोग यहाँ काफ़ी देर रहे और काफ़ी सारे लोग यहाँ पर आए, एक एक चीज़ पढ़ रहे थे। और उत्कर्ष को तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि फोर्टीन सब्जेक्ट्स होते हैं और वो उन्होंने पढ़े हैं, उनकी विधिवत शिक्षा कृष्ण भगवान ने ली है। उसके मन में बड़े सवाल थे कि वो तो भगवान थे, फिर उनको इसकी क्या ज़रूरत थी। तो उसके पापा को ये सब बताने में बड़ा इंटरेस्ट आ रहा था, तो वो उससे सारी चीज़ें समझा रहे थे एक एक करके। यहाँ ऑलमोस्ट सभी लोग जो है वो वीडियो बना रहे थे, तो हम लोग भी सब परिवार लगे हुए थे। विवेक जी भी अपने मोबाइल से थोड़ी बहुत क्लिपिंग ले रहे थे, उत्कर्ष भी ले रहे थे और मैं भी ले रही थी। <laughs>
दोस्तों मैं यहाँ आया हूँ और बहुत यहाँ पे भीड़ है, रश है। यहाँ पे सुना जाता है कि कृष्ण भगवान ने यहाँ पे अपनी फोर्टीन शिक्षा ली थी। ये रहे उसके नाम।
दोस्तों ये कृष्ण भगवान का एक दोस्तों ये एक कृष्ण भगवान का म्यूजियम है, बहुत ही सुंदर है। एक मिनट, ऐसा है ये। यहाँ पे बहुत ही अच्छी सारी मूर्तियाँ रखी हैं। ये ये और ये ये मोर वगैरह है, बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे ज़्यादा भीड़ नहीं है। ये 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 है, बहुत सारे अच्छे अच्छे फोटोज रखी हैं। अब हम बाहर आ चुके हैं। ये ये मूर्तियां हैं भगवान की, कृष्ण भगवान, बलराम, कृष्ण भगवान, बलराम जी और सुदामा जी।
चलिए हो गया बस।
ये बहुत अच्छा मंदिर था।
आश्रम देखने में रियली में बहुत ही सुंदर है, बहुत सुंदर है।
ये आश्रम है। अभी मैंने आपको वहाँ का किया। अब ये मेन गेट है इसका और ये कुंड है।
दोस्तों भले मैंने बाकी वीडियोस जो है ओवर वॉइस किए हैं, लेकिन उत्कर्ष का ओरिजिनल रखा है क्योंकि उसकी वॉइस मुझे खुद अपने आप में सुनने में बहुत अच्छी लग रही थी, मैं एंजॉय कर रही थी और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी एंजॉय करेंगे। और सच बताऊँ तो ये म्यूज़ियम घूमने में मतलब अच्छा तो लग रहा था, लेकिन उतना समझने के लिए मेरे पास टाइम नहीं था और ना ही शक्ति थी। और भी जगह जाना है, इस हड़बड़ी में मैं जल्दी जल्दी सब देख रही थी और आप लोगों को भी जल्दी जल्दी दिखा रही हूँ। ये सभी जगह घूमने के लिए कम से कम दो तीन दिन लाना चाहिए साथ। हर जगह को घूमने के लिए पूरा पूरा दिन देना होता है, तब कहीं जाके चीज़ें समझ में आती हैं। अब हम लोग यहाँ से बाहर निकल रहे हैं और नेक्स्ट डेस्टिनेशन की तरफ बढ़ रहे हैं।